आजकल जॉब्स तलाश करती फिर रही हैं मैडम।
रियली? नहीं नहीं नहीं, सच बताओ। लेकिन तुमने तो मुझे कहा था कि उसने कमाल का ऑफिस ज्वाइन कर लिया।
जी किया था, और मैं बहुत खुश भी थी क्योंकि पापा के ऑफिस में उसके अगेंस्ट करने के लिए बहुत सारे आइडियाज थे मेरे पास। लेकिन I think madam को अपनी आइडेंटिटी बनानी है। ड्राइवर की बेटी के बजाय कुछ और कहलवाना चाहती है वो खुद को।
देखो आइजल, इस वक्त तुम उसके खिलाफ कुछ भी मत करना, बल्कि मैं तो कहती हूँ तुम उससे अपोलोजाइज कर लो।
What? Apologize? My foot.
Aizawl, तुमने वो कहावत नहीं सुनी, अगर मुश्किल वक्त में गधे को बाप बनाना पड़े तो बना लेना चाहिए। और फिर तो वो कानूनी तौर पे तुम्हारी माँ है। थोड़ा जज्बाती होकर, थोड़े आंसू बहाकर अगर तुम अपने पापा का कॉन्फिडेंस हासिल कर लोगी तो तुम्हारी पोजीशन क्लियर हो जाएगी।
मैंने मांगी तो थी माफी पापा के सामने, अब और कितनी बार मांगू?
हाँ, वो जिस तरह मांगी थी मैंने देखी थी। It was just a formality.
तो क्या करूं मैं, उसके पाँव पड़ जाऊं?
हाँ बिल्कुल, अगर पाँव भी पड़ने पड़े तो पड़ जाओ, क्या फर्क पड़ता है। कुछ भी ऐसा करो कि तुम्हारे पापा को ये लगे कि तुमने सचमुच माफी मांगी है, तुम शर्मिंदा हो। देखो, कुछ अरसे तक वो जो भी करती है ना उसे करने दो, बल्कि उसका साथ दो पूरी लॉयल्टी के साथ। तुम अपने एग्जाम्स पे तवज्जो दो, उसे अपनी जॉब करने दो। और फिर जब तुम्हारे पापा को यकीन हो जाएगा कि तुमने उसके खिलाफ साजिशें करना छोड़ दी, फिर हम देख लेंगे कि हमने क्या करना है। क्यों?
लगता है आ गई है मैडम।
अच्छा, अगर आ गई है तो उससे बात करो, उसे यकीन दिलाओ कि तुम अपने किए पे शर्मिंदा हो। ओके?
ओके ओके, करती हूँ। Bye bye.